Hello friends, welcome back to Study of World. This is Bibhas. So अभी आपको रिकॉर्डेड वीडियो मिल रहा है। सेवन्थ नवंबर से हम लाइव फिर से आएँगे एज यूजुअल। ओके, सो 8 से 10 बजे का टाइम रात में हम लाइव आएँगे। तो आज मैं रिकॉर्डेड वीडियो आपको ये सबमिट कर रहा हूँ, राइट, आपको प्रेजेंट कर रहा हूँ। आई थिंक आपको इसमें जो भी डाउट रहेगा तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, तो I will you know answer of your doubt. Okay, so, uh, as usual यहाँ पे, uh, पांच पार्ट, एक्चुअली छः पार्ट। पहले हम डेली यूजेज Sentences देखेंगे एंड, uh, Grammar में आज हम नया प्रीपोजिशन का स्टार्ट करने जा रहे हैं, क्योंकि ऑलरेडी हमारा मॉडल वर्ब कंप्लीट हो चुका है, वो सारा हमने कर लिया है। एंड, uh, Translation में अभी हम वॉइस का देख रहे हैं, तो वॉइस का, uh, जो लास्ट पार्ट है वो हम आज कवर करेंगे। एंड then फिर, uh, vocabulary हम करेंगे तीन पार्ट में, और, uh, यहाँ पे कुछ सिनोनिम्स के क्वेश्चन भी हम देखेंगे, पांच क्वेश्चन जो यूजुअली हम क्या करते हैं, and last one short story, एक शॉर्ट स्टोरी भी करेंगे। तो यहाँ पे टोटल छः पार्ट हैं, छः पार्ट में आज का सेशन ओवर होगा। सो लेट्स स्टार्ट इट। और आप लोग, अ, जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर अपडेट आता रहे आपको, और शेयर कर लें अपने फ्रेंड के साथ। Okay, so let's start it. आज हम प्रॉब्लम्स की बात नहीं करेंगे, ये सारे जो हेजिटेशंस, अ, जो कन्वर्टर है, Translation है, vocabulary, environment and lack of consistency, ये सारे प्रॉब्लम्स की वजह से आप English नहीं बोल पाते हो। तो इसको हम, अ, डेली डिस्कस करते हैं, बट आज हम डायरेक्टली इसको करते हैं। तो यहाँ पे देखिए आज के डेली यूजेज Sentences जो हैं, इसमें पहला सेंटेंस है, तुमने उसे जाने क्यों दिया। तुमने उसे जाने क्यों दिया, इसको हम English में कैसे कहेंगे? तुमने उसे जाने क्यों दिया, तो we will say why did you let him go. Why did you, क्योंकि ये तुमने उसे जाने क्यों दिया, ये पास्ट टेंस में सेंटेंस है और यहाँ पे डब्ल्यू एच क्वेश्चन है, इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। तो व्हाई डिड यू, तुमने उसे क्यों जाने दिया, let him go, why did you let him go. Next, क्योंकि ऑलरेडी हमने इसका टेंस में बहुत सारा क्वेश्चंस किया है, आ, अगर नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, हमें सबसे कठिन से कठिन परिश्रम, आ, करना होगा, हमें सबसे कठिन से कठिन परिश्रम करना होगा। How you will say that, we have to work harder than the hardest, we have to work harder than the hardest. Okay, so next one यहाँ पे देखेंगे, मैं दुविधा में हूँ कि क्या करूँ, मैं दुविधा में हूँ कि क्या करूँ। So I am in dilemma, dilemma means दुविधा में होना, आ, एक तरह का उधेड़बुन, right. So I am in dilemma what to do, right. मैं, आ, दुविधा में हूँ कि क्या करूँ, right. I am in dilemma what to do. So next one, उसे बुरी तरह चोट लगी है। उसे बुरी तरह चोट लगी है। How you will say that? So we will say he is badly hurt. He is badly hurt. बुरी तरह चोट लगना, badly hurt. So next one, उन्होंने मुझे साफ इनकार कर दिया। उन्होंने मुझे साफ इनकार कर दिया। How you will say that? So we will say he gave me a flat refusal. Refuse मतलब किसी को इनकार कर देना, साफ इनकार कर देना, flat refusal, right. So he gave me a flat refusal. Next, एक सांप था, तो इसको हमने देयर का यूज करके बताया था, तो देयर वाज, अगर सब्जेक्ट कुछ नहीं दिखाई दे तो वहाँ पे देयर और इट का हम यूज करते हैं, राइट। सो यहाँ पे एक सांप था, तो इसमें सब्जेक्ट डिस्प्ले नहीं हो रहा है, विजिबल नहीं है, तो यहाँ पे देयर या इट का यूज कर सकते हैं और हेल्पिंग वर्ब वाज आ जाएगा, there was a snake. So जब भी मैं संपर्क संकट में होता था तुम मेरे साथ होते थे। जब भी मैं संकट में होता था तुम मेरे साथ होते थे। So how you will say that? You will say whenever I was in trouble, whenever I was in trouble you were there with me. तुम मेरे साथ थे वहाँ हमेशा, right. Whenever I was in trouble, जब भी मैं प्रॉब्लम में था, you were with me there. Okay, so next one, क्या तुम्हारा भाई वहाँ था? क्या तुम्हारा भाई वहाँ था? So what you will say, interrogative sentence है, तो यहाँ पे was your brother there, was your brother there. So next, आपने मुझे एक रुपया कम दिया है। सो, ये सारे सेंटेंसेस आप लोग यू नो कर सकते हो, क्योंकि सारा का सारा टेंस हमने कंप्लीट कर दिया है। और कमिंग ये संडे जो है आपको आठ बजे एक कंप्लीट क्लास मिलेगा दो घंटे का, जिसमें कि कंप्लीट टेंस है एग्जाम्पल के साथ, present tense, past tense, future tense, तीनों टेंस को एग्जाम्पल के साथ, आइडेंटिफिकेशन के साथ, स्ट्रक्चर के साथ हमने उसको क्लास रिकॉर्ड किया है, तो वो आपको संडे को हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा। ओके, सो आपका रिवाइज हो जाएगा जिन्होंने टेंस नहीं किया है, राइट। सो, यहाँ पे देखिए सारे क्वेश्चन उससे आप कर सकते हैं। आपने मुझे एक रुपया कम दिया है, right. So how you will say that? You have given me a rupees less, right. So you have given me a rupees less, right. तो यू हैव गिवन मी, आपने जो मुझे दिया है, राइट, वो एक रुपया कम है, इज रुपीज ए लेस, दिया है मतलब आप दे चुके हो, तो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के अकॉर्डिंग इसका जो है Translation होगा यू हैव, राइट। गिवन मी, आपने जो मुझे दिया है, आपने दिया एक रुपया कम। ओके, सो उसके बटुए में पैसे नहीं हैं, उसके बटुए में पैसे नहीं हैं या उसके वॉलेट में पैसे नहीं हैं। So there is no money in his wallet, right, in her wallet. So there is no money, there is no money in his wallet. तो यहाँ पे देखिए इसमें भी सब्जेक्ट का डिस्प्ले नहीं हो रहा है कि सब्जेक्ट क्या होगा, तो इसलिए देयर यूज किया गया, तो उसके बटुए में, राइट। सो ये नहीं है तो यहाँ पे हिज वॉलेट एंड पैसे नहीं है, क्या नहीं है, पैसे नहीं है, तो यहाँ पे सब्जेक्ट नहीं है तो हमने देयर का यूज किया। सो नेक्स्ट वन, आपके सहयोग के लिए धन्यवाद, आपके सहयोग के लिए धन्यवाद। How you will say that? So thanks for your cooperation, right, thanks for your cooperation, thank you for your cooperation. Okay, so आपका धन्यवाद, राइट, किसके लिए, सहयोग के लिए, सहयोग मतलब कोऑपरेशन। ओके, सो तुमने सारा खेल बिगाड़ दिया, तुमने सारा खेल बिगाड़ दिया। How you will say that? तुमने सारा खेल बिगाड़ दिया। You spoiled the whole game, you spoiled the whole game. Spoiled मतलब बिगाड़ दिया, मतलब स्पॉइल से स्पॉइल्ड बना है, राइट। तो यहाँ पे वी टू यूज हुआ है, वर्ब का सेकेंड फॉर्म। यू स्पॉइल्ड, तुमने बिगाड़ दिया पूरे गेम को, the whole game, right. Next one, इस कंपनी में आने, आगे बढ़ने की संभावनाएँ हैं, इस कंपनी में आगे बढ़ने की संभावनाएँ हैं। There is opportunities in this company to grow, right. There is open opportunity, संभावनाएँ, एक से ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज, तो यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज हुआ, देयर आर अपॉर्चुनिटीज। तो इसमें क्या है, इसमें भी सब्जेक्ट विजिबल नहीं है, इसलिए हमने देयर का यूज किया था, इस कंपनी में, in this company, right. So आगे बढ़ने की संभावनाएँ, to grow, opportunity. So there are opportunities, किसकी अपॉर्चुनिटीज है? सो यहाँ क्या है, अपॉर्चुनिटी है, तो देयर आर अपॉर्चुनिटी कहाँ पे, इन दिस कंपनी, किस, टू ग्रो, किस चीज़ की अपॉर्चुनिटी है, ग्रो करने की अपॉर्चुनिटी है। So there are opportunity in this company to grow. खाने के लिए कुछ लाओ, खाने के लिए कुछ लाओ। How you will say that? So get something to eat, get something to eat, get something to eat. Okay, so यहाँ पे देखिए, मैं तुम्हें मार डालूँगा, राइट, मैं तुम्हें मार डालूँगा, उसने ऐसा कहा। How you will say that? तो ये जो है यहाँ पे, I will kill you, right, he said so, I will kill you, he said so, right. Actually हमने ये डिग्री और नरेशन वगैरह नहीं पढ़ा है, ये क्लाउज कम्प्लीटली नहीं पढ़ा है, तो उसमें लाइक इसका यूज होता है, तो हम वो पढ़ेंगे तो फिर आपका ये डाउट क्लियर हो जाएगा। तो मैं तुम्हें मार डालूँगा, आई विल किल यू, ये तो आसान है। उसने ऐसा कहा, he said so, he said so, right.
मैं उनसे बाजार में मिला था, मैं उनसे बाजार में मिला था। तो I met him in the market, I met him, मैंने उससे मिला था कहाँ पे, बाजार में, राइट। तो ये जो है पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, तो यहाँ पे आई मेट हिम, यहाँ वी टू लगा, and him in the market. So friends, ये जो है डेली यूजेज Sentences। अब जो है uh, बहुत सारे चीज़ों पे वर्क किया है लास्ट सेवन सिक्स डेज में। तो सेवन से जो लाइव क्लास होगा इसका स्ट्रक्चर होपफुली थोड़ा सा बेटर होगा। अगर आप लोगों का कोई और सजेशन है, वैसे आप लोगों ने बहुत सारे सजेशन दिए थे, उस पर मैंने ट्राई किया है काम करने का। होपफुली अब जो सेशन लाइव होगा तो उसमें कुछ बेटर हम करेंगे। सो, अभी भी अगर आपको कुछ सजेशन या गाइड या कुछ ऐसे आइडियाज़ शेयर करना है तो आप मेरे साथ शेयर कर सकते हो, कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, मैं डेफिनेटली आपके आइडियाज़ और आपके सजेशन पे वर्क करूँगा। ओके, सो इसको ताकि इजी और you know इफ़ेक्टिव बना सकें, ताकि आपको ज़्यादा इजीली समझ में आए और you know कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको एडवांटेज ले सके सेशन का। तो अभी आज हम Grammar में क्या देखने वाले हैं, तो Grammar में प्रीपोजिशन स्टार्ट करने वाले हैं। तो प्रीपोजिशन क्या मतलब कनेक्टिविटी, राइट, और एक तरह का यहाँ पे देखिए कितने प्रीपोजिशंस हैं, about, above, across, after, against, along, among, between, at, before, behind, below, beside, besides, उसके बाद beyond, but, by, for, from, in, into, of, off, on, out of, over, since, through, to, towards, under, with, within, without, at, in, in and into, with and by, after and in, since and from. तो ये सारे क्या है प्रीपोजिशन। वन बाय वन हम जो है इसको लाइक डिस्कस करेंगे एंड एग्जाम्पल के साथ और पिक्टोरियल वे में, राइट, पिक्चर के साथ हम जो है इसको डिस्कस करेंगे ताकि आपको इजीली समझ में आ सके, राइट, आप समझ पाओ इसको। सो, हम इसको लाइव सेशन में करेंगे, राइट। आज क्या रिकॉर्डेड है वीडियो एंड देन फिर मंडे से ऑब्वियसली लाइव जाएगा रेगुलर। सो हम इसको वहाँ पे वन और टू कर करके हम आपको बताएंगे ताकि आपको इजीली समझ में आ जाए। तो अभी हम ये जो लास्ट टाइम हमने मॉडल वर्ब किया था तो इसको हमने कर लिया था, तो इसको हम स्किप करते हैं। और Translation पार्ट में हमने आपको बताया था कि वॉइस अभी चल रहा है, तो वॉइस में फ्यूचर परफेक्ट टेंस जो है इसका स्ट्रक्चर क्या होता है, इसका स्ट्रक्चर होता है सब्जेक्ट, एक्टिव वॉइस में सब्जेक्ट प्लस शैल या will and have plus V three plus rest of sentence. तो ये स्ट्रक्चर होता है फ्यूचर परफेक्ट टेंस का। और, और जो है एक्टिव से पैसिव बनाने के लिए, तो इसमें सब जो ऑब्जेक्ट है वो सब्जेक्ट के जगह पे आ जाता है, सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट की जगह पे चला जाता है। तो यहाँ पे शैल विल रहेगा सेम एंड इसमें हैव बीन लग जाएगा एंड देन वी थ्री लगेगा। तो यहाँ पे देखिए शैल कब लगेगा, विल कब लगेगा, ये ऑलरेडी हम काफ़ी टाइम बता चुके हैं। विल लगेगा third person and second person के साथ और आई लगे, शैल लगेगा आई और वी के साथ। ओके, कुछ एग्जांपल देख लेते हैं, जैसे I shall have written the book, मैंने एक, मैं एक बुक लिखूंगा, लिख चुकूंगा, राइट। फ्यूचर में मैं एक बुक लिखूंगा, राइट, लिख चुकूंगा, राइट। तो इसमें देखिए यहाँ पे क्या है, तो बुक क्या है, एक ऑब्जेक्ट है, तो ऑब्जेक्ट ये आ जाएगा सब्जेक्ट के जगह पे एंड सब्जेक्ट चले जाएगा ऑब्जेक्ट की जगह पे। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, द बुक, बुक के साथ विल लगेगा, आई है तो इसलिए सेल लगा है, बुक जो है क्या है, थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर, इसीलिए यहाँ पे विल लगेगा, फिर हैव, फिर बिन, फिर रिटर्न बाय मी, राइट। फिर नेक्स्ट देखिए, they will have inform us, they will have inform us. So इसको हम कैसे करेंगे, इसको देखिए they will have inform us. So यहाँ पे देखिए क्या है, we shall have been informed by them. तो यहाँ पे अस है तो अस सब्जेक्ट के पे आएगा तो वी हो जाएगा, तो वी के साथ सेल लगेगा, फिर हैव लगेगा, फिर बिन, फिर V three informed by they का देम। ओके, सो नेक्स्ट, तो future perfect continuous tense. Actually future perfect continuous tense का एक्टिव वॉइस का जो स्ट्रक्चर होता है, सब्जेक्ट प्लस सेल या will plus have been plus V four plus rest of sentence, ये एक्टिव वॉइस में होता है। बट पैसिव वॉइस का देखें तो वही सब्जेक्ट जो है ऑब्जेक्ट की जगह पे, ऑब्जेक्ट और सब्जेक्ट की जगह पे चले जाएगा, सेल या विल, फिर हैव बीन, उसके बाद बीइंग यूज होगा और वी थ्री के वी फोर की जगह पे वी थ्री हो जाएगा and then rest of sentence. Actually friends future perfect tense का कॉमनली यूज नहीं होता है, बट अगर आपको करना ही है पैसिव वॉइस में तो आप इस स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग बना सकते हैं। जैसे we shall have been building the fort for five years, यह फोर्ट जो है, यह बिल्डिंग जो फोर्ट है वह, अ, चार पाँच सालों तक बनता रहेगा, राइट। सो यहाँ पे क्या होगा, the fort will have been build, being built for five years. So ये एक्चुअली इसका यूज नहीं होता है कॉमनली, इसका कहीं आप देखेंगे नहीं ना एग्जाम में पूछा जाएगा, तो इसका यूज नहीं होता। सो, यहाँ पे अ, अगर आप देखें तो फ्यूचर परफेक्ट टेंस के कुछ क्वेश्चंस है यहाँ पे जो कि मैं आपको कॉमनली देता था सॉल्व करने के लिए, अभी रिकॉर्डेड है तो मैं अभी बता दे रहा हूँ। She will have completed the this project tomorrow, तो वह कल कम, प्रोजेक्ट कंप्लीट कर चुकी होगी, राइट। सो वह कल जो है प्रोजेक्ट कंप्लीट कर चुकी होगी। सो इसको आपको पैसिव में बनाना है तो आप कैसे बनाएंगे, तो this project will have been, right, this project will have been completed by her tomorrow. Okay, so this project will have been completed, uh, tomorrow by her. Okay, so next one, I will have told him, right, I will have I will have told him this story in this week. आप इसका कमेंट सेक्शन में भी इसका पैसिव वॉइस लिख सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। सो यहाँ पे देखिए I will have told him this story in the class, right. तो मैं अवश्य, यहाँ पे विल है तो मैं अवश्य जो है कल यह स्टोरी क्लास में आ, बताऊंगा, कहूँगा, राइट। सो यहाँ पे क्या हो जाएगा, right, this story, this story will have been told him in the class by me. Okay, so next one is Seema will have taken this medicine daily, right. Seema will have taken this medicine daily. So यहाँ पे क्या हो जाएगा, this medicine, this medicine will have been taken by Seema daily. Okay, so this medicine will have been taken daily by Seema. Okay, so Ravi will have laughed at you there, right. Ravi will have laughed at you there, right. So उसने तुम पे वहाँ हंस, वह हंस चुकेगा, राइट। तो यहाँ पे क्या है देखिए, तो you will have been laughed at there by Ravi. Okay, so you will have laughed at you there, so you will have been laughed at there by Ravi. तो ये प्रीवियस क्वेश्चंस हैं जो कि ऑलरेडी मैं करा चुका हूँ, इसको स्किप करते हैं एंड अभी हम चलते हैं okay so word meaning vocabulary के पास। तो यहाँ पे घूमना को क्या बोलते हैं, वंडर, घूमना को वंडर। फ्रेंड्स देखिए अभी जो है लाइव सेशन में जो यू नो अभी रिकॉर्डेड वीडियो है, तो एक तरह का जो हमारा यू नो डिस्कशन होता था, एक तरह के डाउट जो होते थे लाइव सेशन में, वो अभी नहीं हो पा रहा है। तो एक तरह की जो ट्यूनिंग होती थी वो अभी बिल्कुल भी नहीं है। तो क्लास में लाइक यू नो मंडे से होपफुली जो है uh, फिर से एज यूजुअल क्लास होगा, तो आपके सारे डाउट्स एंड जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो क्लियर हो जाएंगे। ओके, यहाँ पे भी कुछ इश्यू होता है तो डेफिनेटली आप कमेंट कीजिएगा, विल रिजॉल्व दैट. सो यहाँ पे देखिए घूमना, वंडर, घूमना का क्या होगा, wander, W A N D R, wander मतलब घूमना, इधर उधर घूमना। ओके, सो जोर देना, इंसिस्ट, इंसिस्ट। सो सूरवीर, नाइट, K N I G H T. उसके बाद मनवाना, किसी को कन्विंस करना, मनवाना, मेरी बात मान लो या ये काम कर लो, किसी चीज़ को, किसी इंसान को कन्विंस करना, C O N V I N C, convince मतलब मनवाना, प्रेरित करना, इंस्पायर, किसी को मोटिवेट करना, इंस्पायर करना, ठीक है। तो सम्मेलन को convention, convention, C O N V N T I O N, convention मतलब सम्मेलन। कौशल मतलब स्किल, स्किल।
उसके बाद सताना को हैरी, सताना किसी को परेशान करना, राइट, तो क्या बोलते हैं हम, हैरी। नेक्स्ट वन वित्तीय मतलब फाइनेंशियल, वित्तीय मीन्स फाइनेंशियल। सो प्रतिबंधित होना, रिफ्लेक्ट, प्रतिबिंबित होना, राइट, किसी चीज का रिफ्लेक्शन, प्रतिबिंब, राइट, तो रिफ्लेक्ट। नेक्स्ट अब यहाँ पे देखते हैं कुछ फ्रूट्स के नाम। तो स्ट्रॉबेरी, स्ट्रॉबेरी एंड हरा जामुन को मेले एप्पल बोलते हैं, मेले एप्पल, हरा जामुन। ओके, एंड होपफुली आपने देखा होगा और खाया भी होगा ऑब्वियसली। गन्ना का शुगर केन एंड कीवी को कीवी ही बोलते हैं। पाइन एप्पल को पाइन, पाइन बेरी, पाइन बेरी क्या होता है, स्ट्रॉबेरी होता है, और पाइन बेरी, पाइन बेरी प्योर जो है लाइट, वेरी लाइट पिंक होता है, right, pineapple, pine berry. So पिस्ता का पिस्तासियो एंड आड़ू को पीच बोलते हैं, एंड सहतूत को मलबेरी बोलते हैं, एंड अंगूर को ग्रेप्स बोलते हैं, कटहल को जैक फ्रूट्स बोलते हैं, ड्रैगन फ्रूट्स को ड्रैगन फ्रूट्स बोलते हैं, चेरी फल को चेरी बोलते हैं। तो ये आई थिंक इसमें आपको सबको पता होगा सारी चीज़ें, बट फिर भी एक तरह का यू नो रेगुलर बेस्ड। अब नेक्स्ट हम देखते हैं वेजिटेबल्स या कुछ और रखेंगे इसमें या स्पाइसेस, ताकि आपको रिवाइज होते रहे और आपको याद हो जाए। सो, यहाँ पे कुछ वर्ब के फॉर्म है, ये हम डिस्कस करेंगे। वर्ब में हराना को बोलते हैं beat, B E A T, beat मतलब हराना किसी को। तो इसका सेकेंड फॉर्म में beat, beat, beaten, right, and beating, beats. Okay, सहना, बर्दाश्त करना, बियर, बोर, बोर्न, या फिर uh, जन्म देना भी होता है, right. So bearing and bears. होना का be, was, been, being, base. सलाह देना advice, advised, advised, advising, advices. पहुंचना arrive, arrived, arrived, arriving, arrives. पूछना ask, asked, asked, asking, asks. गाली देना को एब्यूज्ड, गाली देना को abused, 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 abusing, abuses. Okay, so ये वर्ब फॉर्म है। अब हम देखेंगे फ्रेंड्स इसमें आ, कुछ सिनोनिम्स यहाँ पे, जैसे कि फ्रुगैलिटी, फ्रुगैलिटी मतलब कम खर्च करने वाला, राइट, जो कि जितना जरूरी है उतना ही खर्च करने वाला। तो इसके जो है सिमिलर, राइट, सिमिलर वर्ड ढूंढना है। यहाँ पे चार ऑप्शंस हैं, foolishness, extremity and enthusiasm and economy. So यहाँ पे फुलिशनेस मीन्स क्या होता है? फुलिशनेस मतलब एक तरह का बेवकूफ़ीपन, राइट। एक्सट्रीमिटी मतलब क्या होता है? एक्सट्रीमिटी मतलब होता है एक तरह का यू नो किसी चीज़ का एक्सट्रीम मतलब एक तरह का टॉप या किनारा, एक्सट्रीम हो जाता है हाईएस्ट, राइट, अब बहुत ज़्यादा वो किनारा, राइट, सबसे टॉप पे, उसके बाद कुछ नहीं, मतलब एक किनारा, एक सिरा, एक हिस्सा, ठीक है। तो एंथुसियाज्म मतलब क्या होता है, एक तरह का यू नो, अ, उत्साह या एक तरह का यू नो, अ, जोश। और यहाँ पे इकोनॉमी मतलब क्या होता है, इकोनॉमी मतलब होता है एक तरह का अर्थव्यवस्था अगर कहा जाए, मितव्ययी, कम खर्च करने वाला, ये he is a very economy person, तो जितना जरूरी है उतना ही खर्च करना। तो economy is the, uh, similar word out of all four, economy is the approx similar of frugality. Frugality means कम खर्च करने वाला, एक जितना जरूरत है उतना ही खर्च करने वाला, फ्रुगैलिटी, फ्रुगैलिटी और इकोनॉमी पर्सन, इकोनॉमी मतलब लिमिटेड, मितव्ययी, कम खर्च करने वाला। वैसे अगर देखा जाए तो इकोनॉमी मतलब क्या होता है, इकोनॉमी मीन्स एक तरह का अर्थ व्यवस्था जो, राइट, इकोनॉमी से रिलेटेड। सो यहाँ पे इकोनॉमी का मतलब होगा कम खर्च, जो मतलब जितना जरूरत है उतना, मितव्ययी। सो फ्रुगैलिटी कम खर्च करने वाला। नेक्स्ट, कॉरस्पॉन्डेंस, कॉरस्पॉन्डेंस मतलब पत्र व्यवहार। पत्र व्यवहार दैट मीन्स, uh, जब भी हम कुछ, फॉर्मेलिटीज uh, कोई भी वर्क करते हैं तो एक फॉर्मेलिटी के लिए मेल करते हैं या, uh, या फिर लेटर लिखते हैं या फिर कोई न्यूज़ लेटर लिखते हैं, तो इस तरह के जो हम इंफॉर्मेशन देते हैं फॉर्मल तौर पे, तो इसको कहते हैं पत्र व्यवहार, कॉरस्पॉन्डेंस, राइट। तो इसमें चार ऑप्शन दिया है, agreements, contracts, documents and letter. तो which one is the correct one? So यहाँ पे क्या है, एग्रीमेंट्स मीन्स क्या होता है, एक तरह का डील, एक तरह का करार, ठीक है। कॉन्ट्रैक्ट मतलब क्या होता है, कॉन्ट्रैक्ट मतलब एक तरह का, अ, एग्रीमेंट ही होता है, ठीक है। कॉन्ट्रैक्ट लिया दैट मीन्स एक तरह का ठेका जो बोलते हैं, इतने का लिया है कॉन्ट्रैक्ट। तो, अ, डॉक्यूमेंट्स मतलब क्या होता है, एक तरह का दस्तावेज। लेटर्स मीन्स क्या होता है, पत्र, ठीक है। तो यहाँ पे पत्र व्यवहार और पत्र, तो letter is the very similar out of all four, तो letter is the approx similar of correspondence. Next, ascend, ascending और डिसेंडिंग आपने सुना होगा, तो डिसेंडिंग मतलब नीचे उतरना, राइट, डिक्रीजिंग ऑर्डर। असेंडिंग मतलब ऊपर चढ़ना, right, so increasing order. So ascending, तो लीप मीन्स क्या होता है फ्रेंड्स, लीप मीन्स होता है मतलब छलांग लगाना, ठीक है। सो लीप मतलब छलांग लगाना। दूसरा है ग्रो मीन्स, ग्रो मीन्स मतलब बढ़ना या चढ़ना, ठीक है, बढ़ना। सो, uh, डिविएट, डेविएट, डिविएट मतलब क्या होता है, विचलित होना, डेविएट होना, तो विचलन एक तरह का, राइट, अपने पाथ पे है तो उससे, अ, इधर उधर हो जाना, डेविएट हो जाना। तो नेक्स्ट है माउंट, माउंट मतलब एक तरह का चढ़ना, माउंटिंग करना, क्लाइंबिंग करना, तो चढ़ना। तो यहाँ पे, अ, वेरी सिमिलर ऑफ, क्योंकि माउंट क्या होता है, एक, अ, असेंडिंग ऑर्डर में अपर फॉर्म में होता है, ऐसे जो है एसेंट स्लोप में ऊपर चढ़ना होता है। तो वेरी सिमिलर माउंट ही इज द एसेंट का सिमिलर होगा, लीप नहीं होगा। लीप मतलब कूदना, ग्रो मतलब बढ़ना, डेविएट मतलब विचलित होना। तो mount, mount is the very similar of ascent out of all four. Mount आप दिमाग में रखिए पहाड़, राइट। तो पहाड़ कैसे होता है, एक स्लोप में असेंडिंग ऑर्डर में होता है, तो उसको क्लाइंबिंग करना या माउंटिंग मतलब चढ़ना। Okay, so next force, force मतलब उत्तेजना, उत्तेजना, एक्साइटमेंट, राइट। सो इसका आप हमें क्या ढूंढना है, सिमिलर वर्ड ढूंढना। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, excitement, worry, flux and and enter room. तो एक्साइटमेंट मीन्स यहाँ पे क्या है, उत्तेजना, तो यही करेक्ट आंसर हो जाएगा क्योंकि वेरी सिमिलर है एक्साइटमेंट एंड फोरस, राइट। तो the similar word worry, worry means क्या होता है, किसी चीज का चिंता करना, राइट। तो उसके बाद क्या है, फ्लक्स मतलब किसी की परवाह करना, फ्लक्स मीन्स कि, किसी का प्रवाह, राइट। सो प्रवाह, राइट, एंड प्रवाह, तो दैट मीन्स फ्लक्स, किसी भी चीज़ का, जैसे कि आप अगर फिजिक्स पढ़े हो तो उसमें फ्लक्स, मैग्नेटिक फ्लक्स आपने पढ़ा होगा, राइट। तो एक तरह की एनर्जी, एक तरह की फ्लो, राइट। सो बल्क में जब फ्लो होता है तो flow that means flux, flux flow the similar. तो एंटर रूम मीन्स क्या होता है फ्रेंड्स, एंटर रूम मीन्स एक तरह का गली का ब्लॉकेज एरिया, गलियारा जिसको बोलते हैं हम, एंटर रूम। आप लोग ये इसको मेमोराइज कर लीजिए, जैसे हम गलियारा बोलते हैं तो एक कोना, एक गली स्टार्ट हुआ एंड देन फिर इट्स ब्लॉक्ड, सो इट्स गलियारा, ठीक है। तो एंटर रूम मीन्स गलियारा। तो एक्साइटमेंट द करेक्ट आंसर क्योंकि वेरी सिमिलर है एंड बाकी सब तो नहीं है कोई रिलेशन फॉरेस्ट का। फॉरेस्ट मतलब उत्तेजना, एक्साइटमेंट मतलब भी उत्तेजना, उत्साही, ठीक है। नेक्स्ट सिनॉप्सिस, है ना, जो भी हम लोग कॉलेज में होते हैं, असाइनमेंट देते हैं, यू नो प्रोजेक्ट करते हैं, तो उसमें हम सिनॉप्सिस लिखते हैं, ठीक है। तो सिनॉप्सिस क्या लिखते हैं, जब हमारा एक प्रोजेक्ट होता है तो उसको शॉर्ट फॉर्म में लिखते हैं, ठीक है। तो एक तरह का सार होता है, ठीक है, जो भी हमने प्रोजेक्ट किया है, देन फिर आ, उसका समरी जो होता है उसको हम क्या बोलते हैं, सिनॉप्सिस बोलते हैं। तो इंडेक्स मतलब क्या होता है, इंडेक्सिंग, किसी चीज़ का आ, प्रतिबंधन करना, राइट, एक क्रम में किसी को लगाना, इंडेक्सिंग। जैसे कि स्टार्टिंग के चैप्टर, बुक के स्टार्टिंग में होता है कंटेंट, राइट, वही है इंडेक्स, इंडेक्सिंग करना कि ये चैप्टर यहाँ पे इतने इतने पेज में, ये चैप्टर इतने इतने पेज में। तो इंडेक्सिंग मतलब किसी चीज़ को बैक टू बैक एक प्रबंधित तरीके से, एक क्रम तरीके से अनुक्रमित करना, ठीक है। तो सार का उससे कोई मिक्सचर मतलब मिश्रण, और उसके बाद समरी मतलब यहाँ पे आ गया, समरी मीन्स क्या होता है, सारांश।
अब पजल मतलब पहेली, राइट। तो summary is the correct answer. Next one, so next one यहाँ पे एक स्टोरी है जो कि सभी को पता होगा, बट हमारा मेन मोटो है कि इसको समझना, स्टोरी राइटिंग करना, स्टोरी को समझना। तो आप बहुत छोटी स्टोरी है, ये सबको पता है, ठीक है, बट फिर भी लाइक लाइन बाय लाइन हम समझेंगे इसको कैसे फॉर्म किया गया है, स्टोरी को कैसे स्टोरी लिखा गया है, एंड देन फिर आप ट्राई करोगे। मैंने आप लोगों से बोला था कि if you have any story आप, आप लिखो, जैसे someone like Kiran like told that कि हम कुछ स्टोरी लिखेंगे, एंड डेफिनेटली आप लोग स्टोरी लिखिए, मैं उसको देखूँगा एंड देन फिर डेफिनेटली मैं इसी क्लास में उसको रिप्रेजेंट करूँगा। तो आप लोग राइटिंग स्किल डेवलप कीजिए अपना, अगर आप English में अच्छे हो, क्योंकि कंटेंट राइटर, स्टोरी राइटर, जितने भी, अ, न्यूज़ चैनल्स हैं, जितने भी, अ, स्टोरी टेलर जो है पब्लिकेशंस है, अ, जितने भी न्यूज़, अ, जो अखबार वाले हैं, राइट, न्यूज़पेपर एजेंसीज हैं, उसमें, अ, जो है content writer, story writer, heading जो होता है उसको क्या बोलते हैं, कंटेंट राइटर। किसी भी चीज़ का हेडिंग देना या किसी को लेख को लिखना, किसी को पैसेज लिखना, तो इस सब के लाखों रुपए मिलता है फ्रेंड्स। सो, अ, English राइट, इसलिए ये जो क्लास स्टार्ट हुआ है तो इसका मेन मोटो क्या है, इट्स नॉट अबाउट कि ओनली English Spoken, आप English Spoken भी कीजिए तो ओवरऑल आपका जॉब ओरिएंटेड जो है विजन होना चाहिए, फ्यूचर ओरिएंटेड विजन होना चाहिए। तो उसमें आप क्या करते हो, उसमें आप करते हो कि अच्छे से आप English लिख पाओ, ग्रामेटिकली आपका करेक्ट हो, और it's not about only grammatically correct, लोगों को क्या पसंद आएगा। Story writing it's not about कि Translation कर देना, लोग कैसे कनेक्ट रहे, एक सेंटेंस दूसरे, अ, सेंटेंस से कैसे कनेक्टिविटी बने रहे। It's not about only connectivity, it's also about कि लोग उसमें समझ पाए। एक जो स्टोरी का जो तरीका होता है, आप सुन रहे हो, सुन रहे हो, और कनेक्शन अच्छा है और उसका मतलब भी समझ में आ रहा है, बट उसमें यू नो, अ, जो फीलिंग है वो नहीं आ रहा है। दो चीज़ें यहाँ लिख दी, दो चीज़ें वहाँ लिख दी, तो ओवरऑल जब स्टोरी आप लिखेंगे तो धीरे-धीरे आपकी जो है पॉलिशिंग होती रहेगी, ग्रूमिंग होती रहेगी। अगर आप कोई अगर ये बोलता है कि मैं तो स्टोरी राइटिंग में यू नो बेस्ट हूँ, तो ऐसा कभी नहीं होता, कोई बेस्ट नहीं होता। धीरे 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 जो अच्छा यू नो अच्छे राइटर्स हैं, जो कंटेंट राइटर्स हैं, डिजाइनर्स, वो कभी नहीं बोलता है कि आई एम द बेस्ट, वो हमेशा सीखने का ट्राई करते हैं। तो आप लोग कोशिश कीजिएगा। तो मैं यही ट्राई करता हूँ कि आज मैं एक story, it's not about story, एक छोटा सा मैंने पैराग्राफ लिया है। सो यहाँ पे the classic fable, right, tell the story of a very slow tortoise turtle and a speedy hare rabbits. So this classic fable, fable मतलब क्या होता है, कहानी, स्टोरी। फेबल मतलब क्या होता है, कहानी या स्टोरी, ठीक है। क्लासिक मतलब क्या होता है, उत्कृष्ट, राइट। तो, अ, यह जो है उत्कृष्ट story, right, tell the story of a, tells the story of a, तो कहती है, या क्लासिक जो स्टोरी है, कहानी है, वो कहती है the story of a very slow tortoise. तो एक जो है स्टोरी कहती है बहुत ही स्लो कछुए की और एक स्पीडी तेज चलने वाले खरगोश की, ठीक है। तो ये खरगोश और कछुए की कहानी आपने सुना ही होगा, तो उसी पे बेस्ड है। आप देखिए पूरा, फिर आपको लाइक यू नो इसमें क्या सीखते हैं आपको समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे एक उत्कृष्ट कहानी, राइट, कहती है, किसकी कहानी कहती है? द स्टोरी ऑफ ए, ना, the story of a very slow tortoise and a speedy hare की कहानी कहती है एक काफ़ी स्लो चलने वाली, काफ़ी धीरे चलने वाली कछुए और एक काफ़ी तेज चलने वाली रैबिट की, राइट। तो ये एक उत्कृष्ट कहानी है। इसमें the tortoise challenges the hare to a race. तो कछुआ यहाँ पे चैलेंज करता है ए, रेस के लिए खरगोश को, right. The tortoise challenges the hare, है ना, चैलेंज करता है कछुए को रेस के लिए, ठीक है। The hare laughs at the ideas, तो खरगोश जो है हंसता है, लाफ्स, खरगोश क्या है, हंसता है, एट द आइडिया, जो है कछुए के आइडिया पे हंसता है, that a tortoise could run, uh, faster than he, right. So यहाँ पे वह हंसता है, tortoise could run, uh, faster than he, right. So वो सोचता है एंड हंसता है कि, uh, कैसे जो है तेज दौड़ सकता है, uh, उससे, राइट, कछुआ कैसे दौड़ सकता है। तो but the race leads to the surprising result. तो जब रेस हुआ तो रेस का रिजल्ट जो आया उसका सरप्राइजिंग रिजल्ट है कि कछुआ वहाँ पे जीत जाता है। तो इससे ओवरऑल हमें क्या सीखने को मिलता है, तो what is the great about it, what is the great about this story. So have like इसमें क्या है, slow and steady wins the race. Slow and steady मतलब अगर आप धीमा हो बट कंटिन्यू हो तो आप रेस जीत सकते हो। यही इससे सीधा ये क्या है, एक फ्रेज है, slow and steady wins the race. ये एक कहावत भी है, एक मुहावरा भी है, एक फ्रेज भी है, right. Slow and steady wins the, uh, race. तो इस स्टोरी से हम बहुत सुनते हैं बट कुछ सीखते नहीं हैं। तो इस स्टोरी से ओवरऑल लर्निंग ये मिलता है कि जो स्लो है बट रेगुलर है, बट यू नो कंसिस्टेंट है, तो वो डेफिनेटली उसको वो जीतेगा ही, पॉजिटिव रिस्पॉन्स आएगा ही। सो नेक्स्ट यहाँ पे देखिए क्या है, the timelines classic short story teaches a lesson that we all know but can something forget, right. तो यहाँ पे ये जो उत्कृष्ट कहानी है, ये जो एक टाइमलाइन है, ये एक जो पैसेज है शॉर्ट स्टोरी का, तो हमें सिखाती है, टीचेज हमें सिखाती है एक लेसन, एक पाठ दैट वी ऑल नो, हम सभी जानते हैं, बट फिर भी क्या होता है, कैन समथिंग फॉरगेट, बट हम भूल जाते हैं। Natural talent is no substitute for hard work. जो नेचुरल टैलेंट किसी का है उसका कोई सब लाइक यू नो No substitute for hard work, hard work का कोई सब्स्टिट्यूट नहीं हो सकता। And over confidence often leads to failure, जो ओवर कॉन्फिडेंस होता है कि हम ये कर ही लेंगे, वो हमेशा क्या होता है, फेलियर की तरफ बढ़ता है, फेलियर ही रिजल्ट आता है। सो ओवरऑल इसको हम फिर से डिस्कस करेंगे आप लोगों के साथ लाइव सेशन में। तो ओवरऑल ये सेशन था आज का, तो हम, अ, लाइव सेशन में मिलेंगे और इसको नए तरीके से इस क्लास को हमने सोचा है डिजाइन करने का। I think hopefully Monday 7 से, अ, ये कंटिन्यू करेंगे। Okay, so good luck, thanks for watching this video friends. मिलते हैं लाइव सेशन में मंडे को। ओके, और संडे को आपको मिलेगा टेंस का complete class, complete tense. Okay, thank you.